जिस बियार को I.S. और I.P.S. की खान कहा जाता है वहाँ अगर ग्रेजुएट की डिग्री लेनी हो तो कम से कम 5-6 साल अपनी जिन्दगी के खपाने होंगे ऐसा इसलिए नहीं कि वहाँ पर सिलेबस इतना कटिन है कि पास होना ही मुस्किल है दरसल सिस्टम ऐसा जो किसी भी छात्र के कैरियर के इन एहम सालों को दीमक की तरह चाट जाता है हरानी है कि जंगल राज का नारा देकर साल 2005 में सत्ता में लगातार काविज नितिश कुमार भी बिहार के विस्विद्यालों में हो रही इस धन्दागर्दी को रोक नहीं पाए है जब उनसे सवाल पुछा जाता है तो उनके पास एक ही जवाब होता है कि दिखवाते हैं बिहार के विस्विद्यालों के रिजट कार्ड की इस खास रिपोर्ट को देखने से पहले आप खुश हो लिजिए क्योंकि बिहार विद्याले परिक्षा समीत ने रिकार्ड बनाते हुए लगातार पांचवी बार पूरे देश में इंटर्मीडियेट का रिजट सबसे पहले जारी किया है इस साल आर्ट्स, साइंस और कामर संकाय मिलाकर कुल 13,4586 विद्यार्थियों ने परिच्छा दी थी बिहार बोर्ट के मुताबिक इनमें से 43.70 फीजदी छात्रों को सफालता मिली है इंटर्मीडियेट के रिजट आने के बाद इसनातक की पढ़ाई में दाखला लेने का प्लान बना रहे चात्रों के आगे फिर वही समस्या है जो बीते तश्कों से उनसे पहले विद्यार्थी जेल रहे हैं वज़ा है बिहार के विश्विद्यालों में 17 का समय पर पूरा नहीं हो पाता कई विश्विद्यालों में इसनातक की पढ़ाई पूरी करने में 6 साल का समय लग जाता है अक्टूबर 2005 में जीत मिलने के बाद विजेपी नेता अरुन जेतली के साथ नई दिल्ली में प्रेस कॉन्फरेंस करते वे नितीश कुमार ने कहा था कि यह एक मितक है कि बिहार ठीक नहीं हो सकता हम इस मितक को तोड़ना भी चाते हैं हमारा फोकस शुशासन और सिक्षा बेउस्था को बिदलना है नितीश कुमार ने अपने करीबी वर्षिक पटेल को सिक्षा इभाग की जिम्मेदारी दी थी नितीश कुमार सासन के 18 साल बीच चुके हैं लेकिन विहार में विशिद्या से दिखाते हैं कि इंटरमीडियेट का रिजल्ट सबसे पहले देने वाला बिहार हायर एजगेशन में क्यों आखिर फिसद्डी है देखिए पूरी रिपोर्ट रिपोर्ट देखने से पहले जानिये की विश्विद्याले में केतनी देरी से चल रहा है सत्र जेपी सबसे अधिक देरी जेपी विश्विद्याले चपरा में ही होती है यहां अमोमन छे साल में ग्रेजवेट और साड़े तीन साल में मास्टर्स का गोर्स पूरा होता है चात्रों का आरोप है कि एकजाम लेने रिजल्ट देने और फिर अगले सत्र में नामांकन देने की प्र मगद उनिविश्टी का भी नाम सीड्स पर दाता है यहां भी ग्रेजवेट का कोर्स छे साल में पूरा हो पाता है मगद उनिविश्टी में इसी साल के शुरुआत में सत्र में देरी को लेकर अंदोलन भी हुआ था चात्रों का कहना था कि 2018 और 21 वाला कोर्स अभी तक पू पूरियोपाती थी बी आर विश्विद्याले मुझफरपूर भीमराओं बेटकर विश्विद्याले मुझफरपूर में भी ग्रेजवेट की पढ़ाय पूरी करने में पांच साल का वक्त लग जाता है जहां एक सत्र का रिजल्ट जारी होता है तो उसके बार दो तीन सत्र का रिजल्ट पेंडिंग में रहता है बी एन मंडल इनुष्टी मधेपूरा भुपेंद्र नारान मंडल इनुष्टी मधेपूरा में भी इस नातक की पढ़ाय पूरी करने में पांच साल का वक्त लग जाता है हाला कि इनुष्टी का रिजल्ट उस वक्त चर्चा में आया जब एक स्टुडेंट को बिना एक्जाम के ही डिगरी मिल गई थी बियन मंडल निविश्टी का करी 600 करोन रुपे का बजट है और संस्थान का दावा है कि आने वाले सत्र को पट्री पर लाए जाएगा इसके लिए कई तरह के प्रयास भी किये गए हैं बैराल जमीन पर रिजल्ट जीरो बटा सन्नाटा है ललित नराण मिथला उनिविश्टी दर्भंगा इस विश्विद्याले में समय से परिच्छानी होने की वज़े से तीन लाग छात्र हर साल प्रभावित होते हैं इस विश्विद्याले की गिंती बिहार के सबसे पुराने विश्विद्याले में भी होती है लरित नराण मिथला उनिविश्टी में ग्रिजविशन करने में तीन साल के बदले पांच साल का वक्त लगता है युनिविश्टी में 2015 में अंदोरन हुए थे तो उस वक्त सत्र में सुधार आया था लेकिन पिछले तीन साल से फिर हालात बत से बत्तर है